गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों की वीडियो में। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको देखने को मिलेगी सुबह से लेकर शाम तक की सारी के सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking News अपडेट के रूप में। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों जानते हैं आज की पहली बड़ी खबर। गृह मंत्रालय ने बीएसएफ को दिया बड़ा अधिकार, इन राज्यों में सीमा से 50 किलोमीटर अंदर कर सकेंगे कार्यवाही। जी हां दोस्तों, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सीमा सुरक्षा बल के अधिकार क्षेत्र को बढ़ा दिया है और अब बीएसएफ के अधिकारियों को गिरफ्तारी, तलाशी और जब्ती की शक्तियां दी गई है। बीएसएफ अधिकारी पश्चिम बंगाल, पंजाब और असम में गिरफ्तारी और तलाशी ले सकेंगे। बीएसएफ को सीआरपीसी पासपोर्ट एक्ट के तहत ये कार्रवाई करने का अधिकार मिला है। असम, पश्चिम बंगाल और पंजाब में पुलिस की तर्ज पर बीएसएफ को सर्च और अरेस्ट करने का अधिकार मिला है। बीएसएफ के अधिकारी तीनों राज्य में बांग्लादेश और पाकिस्तान बॉर्डर से करीब 50 किलोमीटर देश के राज्य में कार्यवाही कर सकेंगे। इससे पहले यह दायरा 15 किलोमीटर था। इसके अलावा बीएसएफ नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा, मणिपुर और लद्दाख में भी सर्च और अरेस्ट कर सकेगी। हालांकि इसके साथ ही गुजरात में बीएसएफ के अधिकार क्षेत्र को कम कर दिया गया है और सीमा का विस्तार 80 किलोमीटर से कम कर कर 50 किलोमीटर कर दिया गया है, जबकि राजस्थान में दायरा क्षेत्र पहले की तरह 50 किलोमीटर रखा गया है। पांच पूर्वोत्तर राज्यों मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा और मणिपुर के लिए कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है। इसके साथ ही जम्मू कश्मीर और लद्दाख में भी सीमा निर्धारित नहीं की है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। यूके के झुकने के बाद इंडिया ने भी दिखाई नरमी, नई यात्रा प्रतिबंधों को लिया वापस। जी हां दोस्तों, भारत के सख्त रुख के बाद ब्रिटेन ने भारत से आने वाले यात्रियों को अनिवार्य क्वारंटाइन का नियम वापस ले लिया है, जिसके बाद भारत ने भी अब ब्रिटेन से आने वाले यात्रियों पर लगाए गए एक्स्ट्रा प्रतिबंधों को वापस ले लिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने सर्कुलर जारी कर कहा कि नए परिदृश्य के बाद ब्रिटेन से आने वाले यात्रियों पर लगे प्रतिबंधों को वापस माना जाए। अब ब्रिटेन से आने वाले यात्रियों पर 17 फरवरी से पहले के अंतर्राष्ट्रीय नियम ही लागू होंगे। 17 फरवरी से पहले ब्रिटेन से आने वाले यात्रियों को प्लेन में सवार होने से अपनी नेगेटिव आरटीपीसीआर जांच रिपोर्ट जमा करानी होती थी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। बीएसएफ को एक्स्ट्रा पावर दिए जाने का पंजाब में विरोध, सीएम चरणजीत चन्नी ने की बड़ी मांग। जी हां दोस्तों, देश के इंटरनेशनल बॉर्डर वाले इलाकों में सीमा सुरक्षा बल के अधिकार क्षेत्र बढ़ाने का पंजाब की कांग्रेस सरकार और शिरोमणि अकाली दल ने विरोध किया है। दोनों दलों ने इस फैसले को संघीय ढांचे पर हमला बताते हुए इसे वापस लेने की मांग की है। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने ट्वीट कर कहा कि मैं बीएसएफ को इंटरनेशनल बॉर्डर वाले इलाकों में एक्स्ट्रा पावर दिए जाने का विरोध करता हूं। यह देश के संघीय ढांचे पर सीधा हमला है। मैं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से आग्रह करता हूं कि वे इस फैसले को तुरंत वापस लेने की घोषणा करें। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। बांग्लादेश में इस्लामी चरमपंथियों ने हिंदुओं को दुर्गा पूजा करने से रोका।
मंदिर से हटाई मूर्तियाँ। जी हाँ दोस्तों, बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हिंदू समुदाय को दुर्गा पूजा करने से रोका जा रहा है। एक दिन पहले टीपू सुल्तान रोड पर मौजूद दुर्गा मंदिर में हिंदुओं को स्थानीय मुस्लिम दबंगों ने नवरात्रि की पूजा करने से रोका। बांग्लादेश हिंदू यूनिटी काउंसिल ने सोशल मीडिया के ज़रिए इस संबंध में जानकारी देकर बताया कि स्थानीय इस्लामी चरमपंथियों ने नवरात्रि के दौरान शंखनिधि मंदिर में हिंदू श्रद्धालुओं को मां दुर्गा की पूजा नहीं करने दी। हालाँकि वहां की सरकार ने दुर्गा पूजा के लिए हिंदुओं को एक अस्थायी जगह प्रदान की है। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, इस मंदिर का निर्माण कोलकाता के लाल मोहन शाह ने 1921 में करवाया था। मंदिर के साथ ही उन्होंने एक शंखनिधि हाउस भी बनवाया था। बांग्लादेश के 1971 में पाकिस्तान से अलग होने के बाद कई हिंदू वहां जाकर बस गए थे, लेकिन वहां सरकार ने उस शंखनिधि हाउस को प्राइवेट हाथों में दे दिया। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। कोरोना मृतकों के परिजनों को मिलेगी पचास हजार रुपए की सहायता, चरणजीत सिंह चन्नी सरकार का फैसला। जी हां दोस्तों, पंजाब में कोरोना के कारण सोलह हजार पाँच सौ इकतीस लोगों ने अपनी जान गंवाई है। दूसरी लहर के दौरान तो कई लोगों ने कम समय में अपनी जान गंवा दी। अब उन्हीं मृत लोगों के परिजनों की मदद की जाएगी। पंजाब की चन्नी सरकार ने ऐलान किया है कि कोरोना से मरे लोगों के परिवारों को पचास हजार रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। जानकारी मिली है कि राज्य सरकार अभी कोविड से मृत लोगों की सूची बना रही है, फिर उस सूची के आधार पर ही समय रहते पीड़ित परिवारों को पचास हजार रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। इस सिलसिले में जिला उपायुक्तों को एक चिट्ठी भी लिखी जा चुकी है। अब एक तय प्रक्रिया के पूरा होने के बाद पीड़ित परिवार को यह आर्थिक सहायता दे दी जाएगी। चिट्ठी में यह भी कहा गया है कि मृत लोगों की सूची राज्य सरकार को 15 अक्टूबर तक पहुंच जानी चाहिए। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। सरकार ने बदले अबॉर्शन के नियम, इन महिलाओं को छह महीने तक गर्भपात कराने की इजाजत। जी हां दोस्तों, सरकार ने गर्भपात संबंधित नए नियम जारी किए हैं। इन नियमों के तहत कुछ स्पेशल कैटेगरी की महिलाओं को मेडिकल अबॉर्शन के लिए गर्भ की समय सीमा को 20 सप्ताह से बढ़ाकर 24 सप्ताह यानी कि 5 महीने से बढ़ाकर 6 महीने कर दिया गया है। Medical termination of pregnancy act 2021 के अनुसार स्पेशल कैटेगरी की महिलाओं में यौन उत्पीड़न, रेप विक्टिम, नाबालिग, ऐसी महिलाएं जिनका प्रेगनेंसी के दौरान तलाक हो गया हो या विधवा हो गई हो और दिव्यांग महिला शामिल है। नए नियम में मानसिक रूप से बीमार महिलाएं, भ्रूण में कोई बीमारी हो जिसके कारण महिला या बच्चे की जान को खतरा हो या फिर जन्म लेने के बाद उसमें ऐसी मानसिक या शारीरिक बीमारी होने की आशंका हो जिससे वह गंभीर विकलांगता का शिकार हो सकता है। सरकार द्वारा घोषित मानवीय संकटग्रस्त क्षेत्रीय आपदा या आपात स्थिति में गर्भवती महिलाओं को भी शामिल किया गया है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। पीएम आवास को लेकर सरकार ने बनाए नए नियम। जी हां दोस्तों, पीएम आवास योजना के लाभार्थी के लिए बड़ी खबर है। सरकार ने पीएम आवास योजना के नियमों में बड़ा बदलाव किया है। ऐसे में अगर आप इन नए नियमों को नहीं जानेंगे तो आपका आवंटन रद्द हो सकता है। अगर आपको भी प्रधानमंत्री आवास आवंटन हुआ है तो आप जान लें कि इसमें पाँच साल रहना अनिवार्य होगा, वरना आपका आवंटन निरस्त हो जाएगा। आपको बता दें कि अभी जिन आवासों का रजिस्टर्ड एग्रीमेंट टू लीज करा कर दिया जा रहा है या जो लोग यह एग्रीमेंट भविष्य में कराएंगे वह रजिस्ट्री नहीं है। दरअसल सरकार पाँच साल यह देखेगी कि आपने इन आवासों का इस्तेमाल किया है या नहीं। अगर आप इनमें रह रहे होंगे तभी इस एग्रीमेंट को लीज डीड में तब्दील किया जाएगा, अन्यथा विकास प्राधिकरण आपके साथ किए गए एग्रीमेंट को भी खत्म कर देगा। इसके बाद आपके द्वारा जमा की गई रकम भी वापस नहीं होगी, यानी कुल मिलाकर अब इसमें चलने वाली धांधली बंद हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। बीजेपी ने गंगा मैया को धोया, समाजवादी सरकार गाय की करेगी सेवा। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में मंगलवार शाम आया समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का विजय रथ फिर हुंकार भरते हुए अपनी यात्रा को शुरू किया। यह रथ शहर से होते हुए करारा जनसभा पहुंचा, जहां अखिलेश यादव ने भाजपा पर जमकर निशाना साधा और कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। अखिलेश यादव को देखने के लिए हजारों की संख्या में लोग पहुंचे। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का विजय रथ हमीरपुर के डाक बंगले से कुरारा की जनसभा के लिए रवाना हुआ। इस दौरान अखिलेश यादव ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि बुंदेलखंड में सारे विधायक और सांसद बीजेपी के हैं, लेकिन बुंदेलखंड के किसान आज भी परेशान है। दोगुने आय के दावों पर धोखा दिया जा रहा है। भाजपा सरकार petrol और gas के बढ़ते दामों पर रोकथाम नहीं कर पा रही है। उज्ज्वला योजना के तहत दी गई gas बुझ गई है। किसानों के सम्मान और बेरोजगारी के लिए यह यात्रा जारी रहेगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। इन्फोसिस खोलेगी नौकरियों का पिटारा, इस साल पैंतालीस हजार फ्रेशर्स की हायरिंग करेगी कंपनी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप फ्रेशर्स हैं तो आपके पास एक सुनहरा मौका है। दरअसल देश की दूसरी सबसे बड़ी IT company Infosys ने बुधवार को कहा है कि वह इस साल करीब पैंतालीस हजार फ्रेशर्स को कंपनी में हायर करेगी। इन्फोसिस की तरफ से ये ऐलान ऐसे समय में आया है जब उसका एट्रिशन रेट यानी कि कंपनी को छोड़कर कर्मचारियों के जाने की दर काफ़ी बढ़ गई है और IT कंपनियों के बीच इसे टेक्नोलॉजी टैलेंट को हायर करने की होड़ मची हुई है। इन्फोसिस के सीईओ प्रवीण राव ने बताया कि मार्केट में मौजूद सभी संभावनाओं का लाभ उठाने के लिए हम अपने कॉलेज ग्रेजुएट हायरिंग प्रोग्राम को इस साल बढ़ाकर पैंतालीस हजार तक ले जाएंगे। इसके अलावा हम अपने कर्मचारियों के हेल्थ और welcome उपायों, रीस्किलिंग प्रोग्राम और करियर ग्रोथ के मौके सहित दूसरी ज़रूरत पर ध्यान देना जारी रखेंगे।
इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। अब पाकिस्तान को ऋण मिलने का भी टोटा, दुनिया के 10 बड़े कर्जदाताओं में हुआ शामिल। जी हां दोस्तों, विश्व बैंक के एक रिपोर्ट में कहा गया है कि पड़ोसी देश पाकिस्तान उन शीर्ष 10 कर्जदार देशों में शामिल हो गया है जिनके पास सबसे ज़्यादा बाहरी कर्ज है और कोविड 19 महामारी के बाद ऋण सेवा निलंबन पहल के लिए पात्र बन गया है। इस वजह से उसे अब विदेशी ऋण हासिल करने में मुश्किल हो सकती है। विश्व बैंक द्वारा सोमवार को जारी 2022 में अंतर्राष्ट्रीय ऋण सांख्यिकी का हवाला देते हुए पाकिस्तान के मशहूर अखबार the news international ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि बड़े कर्जदारों समेत डीएसएसआई की जद में आने वाले देशों को प्राप्त कर्ज की दर में व्यापक अंतर रहा है। 10 सबसे बड़े डीएसएसआई योग्य उधारकर्ता Angola, Bangladesh, Ethiopia, Ghana, Kenya, Mongolia, Nigeria, Pakistan, Uzbekistan और जॉर्जिया का संयुक्त विदेशी ऋण साल 2020 के अंत में 509 बिलियन डॉलर था, जो 2019 के मुकाबले 12 प्रतिशत अधिक है और डीएसएसआई के दायरे में आने वाले सभी देशों के कुल विदेशी कर्ज का 59 फीसदी है। तो यह थी दोस्तों आज की सभी महत्वपूर्ण बड़ी खबरें। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।